जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस सीरीज में जिसमें हम polity का revision कर रहे हैं mindmap के थ्रू, जिससे कि फटाफट आपके दिमाग में सारी चीज़ें बैठ जाए और हम prelims में polity में ज़बरदस्त स्कोर कर सके। तो आज की इस video में हम Preamble जो है ये topic देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि Preamble क्या है, what is Preamble. देखिए Preamble जो है ये एक इंट्रोडक्टरी एंड एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट है डॉक्यूमेंट में, मतलब हमारे संविधान का एक इंट्रोडक्टरी, क्योंकि इंट्रोडक्शन मतलब सबसे सामने जो रहने वाला है, एंड एक्सप्लेनेटरी हमारे संविधान के बारे में चीज़ें ये बताता है, फिलोसॉफी बताता है, जो पर्पस है हमारे constitution का वो बताता है। Preamble of Indian constitution, इसमें समरी और एसेंस है हमारे constitution का कि भाई हमारा constitution किस पर बेस्ड है, कौन सी चीज़ों पर बेस्ड है, कौन से आइडियाज़ पर बेस्ड है, वो सारी चीज़ें Preamble में बताई गई है। इसको पॉलिटिकल हॉरोस्कोप कहा गया है के एम मुंशी जी के द्वारा, तो ये फैक्ट है जो आपको पता रहना चाहिए। अब देखिए हमारे हमारे Preamble के अगर हम इंग्रेडिएंट्स देखते हैं तो उसमें सबसे पहली चीज़ हमें देखने को मिलती है भाई source of authority of constitution. Source of authority कौन है, कौन सबसे श्रेष्ठ है? आप बोलोगे पॉलिटिकल लीडर्स, पॉलिटिकल पार्टीज, जी नहीं, हमारे संविधान के हिसाब से ये नहीं है। हमारे संविधान के हिसाब से जो पीपल है, जो जनता है, वो है सोर्स ऑफ पावर। तो यहाँ पर अथॉरिटी जो है from the people of India ये डिराइव किया गया है। नेचर ऑफ इंडियन स्टेट हमारा जो Preamble है वो बताता है नेचर कैसा रहेगा इंडियन स्टेट का, वो रहेगा सोवरेन, मतलब कोई भी बाहर की जो ताकत है उनका हस्तक्षेप नहीं रहने वाला है। सोशलिस्ट मतलब जो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ है वो किसी एक के हाथ में नहीं रहेगी। ये हम कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं? इनकम टैक्स के थ्रू। जो ज़्यादा कमा रहा है उसको ज़्यादा टैक्स देना है, जो कम कमा रहा है उसको कम टैक्स देना है। सेक्युलर, जो हमारा बेसिकली फंडा है सेक्युलरिज्म का वो पॉजिटिव वाला है। जो वेस्टर्न कंट्रीज है वो नेगेटिव वाला अपनाती है कि हम कोई भी धर्म को नहीं मानते हैं, लेकिन हम पॉजिटिव वाला अपनाते हैं कि हम सभी धर्म को समान मानते हैं। डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक देखिए डेमोक्रेसी डायरेक्ट होती है, इनडायरेक्ट होती है। डायरेक्ट मतलब जहां लोग डायरेक्टली इन्वॉल्व हो रहे हैं, डायरेक्टली बिल पास कर रहे हैं, डायरेक्टली बोल रहे हैं कि भाई ये बिल पास होना चाहिए। इनडायरेक्ट मतलब क्या होता है कि हम हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स जो है वो छोड़े हुए हैं कि भाई तुम जाओ, तुम हमारे बारे में देखो, हमारे लॉ पास करो। रिपब्लिक, हमारे यहाँ पर मोनार्की है क्या? जी नहीं, हमारे यहाँ पर प्रेसिडेंट है जो चुन कर आते हैं, रिपब्लिक है। ऑब्जेक्टिव क्या है हमारे constitution का वो भी यहाँ पर दर्शाया गया है। ऑब्जेक्टिव क्या है कि भाई जस्टिस सबको मिलनी चाहिए, लिबर्टी सबको रहनी चाहिए, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, तो ये जो शब्द है मतलब ब्रदरहुड, इक्वालिटी मतलब सब समान रहना चाहिए, लिबर्टी मतलब सबको आज़ादी है, जस्टिस मतलब सबको न्याय मिलना चाहिए। ये सारी ही चीज़ें हमारे Preamble के साथ साथ हमारे संविधान में अलग अलग तरीकों से, फंडामेंटल राइट में, ड्यूटीज़ में, डीपीएसपी में अलग अलग तरीकों से यहाँ पर बताई गई है, एक्सप्लेन की गई है, जो हम फर्दर वीडियोस में देखने वाले हैं। डेट ऑफ एडॉप्शन क्या है constitution का? 26 नवंबर 1949, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है आपको।
पर्पस, पर्पस क्या है Preamble का? तो सोर्स ऑफ constitution, इसके बारे में बात करता है कि भाई constitution का सोर्स क्या है, हमारे संविधान की बेसिक फिलोसॉफी क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, मतलब बेसिकली जो गवर्नेंस का स्ट्रक्चर है उसके बारे में डिस्कशन करता है, जो इंडिपेंडेंट इंडिया में आइडियल्स हमें अचीव करना है उसके बारे में जिक्र करता है। इतिहास के बारे में अगर हम देखें Preamble के, तो Preamble बेस्ड है ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन जो ड्राफ्ट किया गया था नेहरू के द्वारा, लास्ट लेक्चर में हमने इसके बारे में देखा है। Preamble जो है, क्या ये पहला ड्राफ्ट था, पहली चीज़ थी जो ड्राफ्ट constitution में आई थी, क्योंकि सबसे पहले आप पेज पर हमारे constitution के देखने को मिलता है? जी नहीं, ये लास्ट में बनाया गया था। अब देखिए क्वेश्चन सबसे बड़ा आता है कि भाई Preamble जो है हमारे constitution का पार्ट है या नहीं है। तो तीन केसेस यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। एक है बेरूबारी यूनियन केस जिसमें बोला गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि हमारे constitution का पार्ट नहीं है। केशवानंद भारती केस जिसमें बोला गया कि जी हाँ हमारे constitution का पार्ट है। LIC ऑफ इंडिया केस जिसमें बोला गया कि भाई साहब ये तो पार्ट ही नहीं, इंटीग्रल पार्ट है हमारे constitution का। लेकिन दो चीज़ें हैं, Preamble जो है ना ही वो, अ, सोर्स ऑफ पावर है लेजिस्लेचर के लिए, ना ही वो लेजिस्लेचर जो है उसके लिए प्रोहिबिशन है कि भाई मतलब तुम जो, अ, Preamble है उसको एनफोर्सेबल नहीं बना रहे हो, वो एनफोर्सेबल नहीं है, लेकिन उसके बलबूते पर तुमको अगर कोई कानून बनाना है, लॉ बनाना है तो वो तुम बना सकते हो। ये चीज़ यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है, not enforceable in the court of law. Then उसके बाद यहाँ पर अमेंडमेंट की अगर हम बात करें तो अब तक सिर्फ एक बार जो Preamble है उसको अमेंड किया गया है, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 के तहत कुछ शब्द ऐड किए गए, कौन से? सोशलिस्ट, सेक्युलर एंड इंटीग्रिटी। ठीक है, तो ये तीन वर्ड जो है वो ऐड किए गए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी एग्जाम में क्वेश्चन इस पर आए हुए हैं। तो अगर अब तक आपने MM Academy App download नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए। यहाँ पर आपको various UPSC and State PCS courses देखने को मिलते हैं, Ancient History, medieval history, Modern History, art and culture, polity, governance, ethics, economy, environment, internal security, disaster, मतलब व्हाट नॉट, सभी कोर्सेज देखने को मिलते हैं। पर्सनल गाइडेंस आपको मिलता है, सिलेबस ओरिएंटेड नोट्स आपको मिलते हैं, तो सब कुछ आपको मिलेगा। आपको डाउनलोड करना है MM Academy App। तो यहाँ पर हमारा Preamble जो है वो ख़त्म होता है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।